नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में uppsc की खबरें हैं, एलटी ग्रेड की खबरें हैं और टीजीटी पीजीटी की खबरें हैं, इसके साथ साथ एमएनआईटी की खबरें हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहली खबर जो है, आरक्षण की नई व्यवस्था लागू करने का छात्रों ने किया विरोध। आयोग तक पदयात्रा निकाली है छात्रों ने। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्रों ने आरक्षण की गलत व्याख्या करने के खिलाफ बुधवार को लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का घेराव किया और इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र संघ भवन से लोक सेवा आयोग तक आरक्षण समर्थक छात्रों ने पदयात्रा निकाली। छात्रों ने आरोप लगाया कि आयोग प्रभात आयोग के अध्यक्ष प्रभात कुमार सिंह उच्च न्यायालय के आदेश की गलत व्याख्या करके प्रतियोगी छात्रों को दिग्भ्रमित कर आरक्षण को खत्म करने की साजिश कर रहे हैं। पदयात्रा की समाप्ति पर आयोग अध्यक्ष के नाम सौंपे ज्ञापन में छात्रों ने चेतावनी दी कि यदि मांगों को अनसुना किया गया तो सरकार और आयोग का घेराव करके इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्र संघ भवन से जैसे ही आरक्षण समर्थकों घेराव करेंगे, जैसे शुरू हुई जिला एवं पुलिस प्रशासन की ओर से उसे रोकने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी छात्र वहां तक पहुंचे। एलटी ग्रेड मोर्चा ने एसएसपी वाराणसी से मुलाकात की। तो एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2008 के पेपर लीक मामले की जांच कर रहे हैं एसएसपी वाराणसी और जांच परिणाम रुकने से परेशान अभ्यर्थियों का दल बुधवार को प्रयागराज के वाराणसी पहुंचा। एलटी ग्रेड समर्थकों ने मोर्चा के संयोजक विक्की खान के नेतृत्व में पहुंचे 200 अभ्यर्थियों ने एसएसपी से मुलाकात की। आयोग आयोग की ओर से मांगी गई जानकारी को जल्द भेजने की अपील की ताकि उनका परिणाम घोषित हो सके। विक्की खान ने बताया कि आयोग के सचिव जगदीश ने पेपर लीक मामले में वाराणसी के एसएसपी से कुछ जानकारी मांगी है। जानकारी मिलने के बाद परिणाम पर निर्णय लिया जाएगा। विक्की खान ने बताया कि एसएसपी ने 25 दिन में रिपोर्ट भेजने की बात कही है। एक अन्य खबर के मुताबिक एसएसपी ने आश्वस्त किया है कि अभ्यर्थी परेशान ना हो, किसी का नुकसान नहीं होगा, जल्द ही पुलिस जरूरी कार्रवाई करेगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से उनतीस जुलाई 2018 को एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की परीक्षा आयोजित की गई थी। तो सब मिला के एसएसपी की तरफ से आश्वासन मिला है कि 20 से 25 दिन लगेंगे और यह कारण नहीं रहेगा कि लोक सेवा आयोग जांच के नाम पर आपका रिजल्ट रोके। TGT 2016 जीव विज्ञान विषय मान्य हो गया है, अब इसकी परीक्षा कराई जाएगी। 12 जुलाई 2018 को जीव विज्ञान के पद रद्द करने पर आएगा शुद्धि पत्र और इसका विज्ञापन जारी कर दिया गया है। और इसमें बताया गया है कि 2016 की वैकेंसी में विज्ञापित जो पद थे उनको रद्द कर दिया गया था और उस आदेश को निरस्त कर दिया गया जिस आदेश में ये कहा गया था कि 2016 के जीव विज्ञान के पद को निरस्त किया जाता है। तीन सौ तीन सौ चार पदों के लिए लिखित परीक्षा और चयन की अन्य प्रक्रिया भी बोर्ड की ओर से की जाएगी। तो अब 304 पदों के लिए जीव विज्ञान के अभ्यर्थी तैयार हो जाएं, इनकी लिखित लिखित परीक्षा होगी और उसके साथ साथ इंटरव्यू होगा, फिर इनकी ज्वाइनिंग होगी। तो इस संबंध में और न्यूज़ ये है कि इस निर्णय से प्रदेश के 67,005 अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिली है, क्योंकि ये सब 2016 टीजीटी में आवेदन किए थे, लेकिन लिखित परीक्षा से पहले ही विज्ञापन ने जीव विज्ञान के पदों को हटा दिया गया था। हाई कोर्ट के आदेश पर बुधवार को चयन बोर्ड की बैठक में वह प्रकरण रखा गया, जिसमें कहा गया कि 5 जून 2016 को विज्ञापित जीव विज्ञान विषय के विज्ञापन को मान्य किया जाता है। वहीं बोर्ड की ओर से 12 जुलाई 2018 को जीव विज्ञान के पद रद्द करने की विज्ञप्ति निरस्त करते हुए सूची पत्र जारी करने का भी निर्णय लिया गया। टीजीटी 2013 के 606 जो पद खाली पड़े हुए हैं उसकी प्रतीक्षा सूची की भर्ती चल रही है। तो विज्ञान विषय की काउंसलिंग के लिए 135 अभ्यर्थी बुलाए गए थे, पहुँचे हैं 103 केवल। तो ये देखिए, कहीं कहीं पर पद ज़्यादा हो जाते हैं, अभ्यर्थी कम हो जाते हैं, कहीं कहीं पर अभ्यर्थी कम है, अभ्यर्थी ज़्यादा है, पद कम है, धरना हो रहा है, प्रदर्शन हो रहा है, रिजल्ट की मांग की जा रही है, पदयात्रा निकाली जा रही है। तो कहीं कहीं पर ऐसे अवसर भी आते हैं कि 135 को बुलाया गया, केवल 103 पहुँचे, बाकी पद फिर खाली रह गए। आयोग ने सीधी भर्ती के तहत इंटरव्यू की तारीख घोषित कर दी है। दो अलग अलग पद हैं, इनके लिए इंटरव्यू किया जा रहा है और 28 फरवरी से ये शुरू होगा। विधिक्षण अधिकारी उत्तर प्रदेश सचिवालय विधायी विकास सेवा के अंतर्गत एक पद है और उत्तर प्रदेश समाज कल्याण विभाग के अधीन जनजाति निदेशालय मुख्यालय में जनजाति अधिकारी के लिए एक पद है। तो इन दोनों का इंटरव्यू 28 फरवरी से शुरू होगा। हम बात कर लेते हैं नई शिक्षा नीति की। नई शिक्षा नीति मार्च तक आने की पूरी उम्मीद है और ये जो न्यूज़ है बहुत ही अच्छी न्यूज़ है छात्रों के लिए। पीएम ने कुछ सुझावों के बाद नई शिक्षा नीति के अंतिम मसौदे को दी मंजूरी। देश को 1986 के बाद मिलेगी एक नई शिक्षा नीति। तो जब ये शिक्षा नीति आ जाएगी मार्च तक, तो उसके बाद वैकेंसियों की भरमार आएगी। शिक्षक भर्ती की बहुत सारी वैकेंसी एक साथ आने वाली हैं। 4000 सुपर टेट होगा, इसके साथ साथ इसके साथ साथ पच्चीस हज़ार वाला सुपर टेट होगा। फिर असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती है, टीजीटी की चालीस हज़ार की भर्ती है। तो काफ़ी ज़्यादा भर्तियां होंगी, एक साथ आएंगी ये सारी भर्तियां, क्योंकि नया शिक्षा नए शिक्षा आयोग से ही ये सारी भर्तियां होनी है। मार्च तक अगर ये शिक्षा आयोग बन जाता है तो अप्रैल से भर्तियां आनी शुरू हो जाएंगी। शिक्षक भर्ती के लिए मार्च के पहले पखवाड़े से इंटरव्यू शुरू हो रहा है। एमएनआईटी की बात कर रहा हूं मैं। शिक्षकेतर कर्मचारियों के दूसरे चरण के लिए प्रवेश पत्र भी जारी कर दिया गया है। इसके बारे में दोस्तों मैंने आपको पहले भी कई वीडियो के माध्यम से बताया था कि एक अच्छी भर्ती थी जिसमें शिक्षकेतर कर्मचारियों के साथ साथ शिक्षकों की भी भर्ती होनी थी और इसके लिए आवेदन मंगाए गए थे। तो शिक्षकेतर कर्मचारियों के लिए जो है पहली चरण की जो है पहली चरण की परीक्षा हो चुकी है। अब दूसरे चरण के लिए प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है और असिस्टेंट प्रोफेसर के 108 पदों के लिए इंटरव्यू मार्च के पहले पखवाड़े से शुरू हो जाएगा।
तो दोस्तों ये थी अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। बने रहे आप CP Smart Classes के साथ। वीडियो पसंद आता हो तो इसको लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें। धन्यवाद।